मैम वैसे तो अ, पूरे साल में Navratri दो बार ही आते हैं, इज़ दैट करेक्ट?
देखिए, Navratri साल में चार बार आते हैं। दो गुप्त नवरात्रास होते हैं जिसके बारे में लोगों को पता नहीं चलता, बट वो भी नवरात्रास, वो भी पीरियड बहुत ऑस्पिशियस होता है, लेकिन वो मंत्र साधनाओं के लिए होता है, उन्हें गुप्त नवरात्रास बोला जाता है। और मेन टू नवरात्रास हैं, दो नवरात्रास मेन हैं, एक चैत्र पक्ष में आता है और एक ये शरदीय। ये बहुत ऑस्पिशियस टाइम होता है आप अपने ऑरा को, अपने यहाँ की नेगेटिविटी को खत्म करने का।
सो जैसे कि मैम अभी थर्ड अक्टूबर से शरदीय Navratri आ रहे हैं, हम ऐसा क्या कर सकते हैं जो हमारे लाइफ के लिए, हमारे घर के लिए ऑस्पिशियस हो और भी ज़्यादा समृद्धि, सुख हमें मिले, हम ऐसा क्या कर सकते हैं?
जी बिल्कुल। देखिए, Navratri टाइम ही ऐसा होता है कि हर तरफ प्योरिटी होती है। आपने मोस्टली देखा होगा कि लोग नॉनवेज छोड़ देते हैं, अल्कोहल छोड़ देते हैं, बहुत सारे घरों में प्याज लहसुन का परहेज हो जाता है। इवन बहुत सारे रेस्टोरेंट तो नॉनवेज सर्व करना भी बंद कर देते हैं। आ, लोग लहसुन प्याज का त्याग कर देते हैं। हर तरफ इतनी पॉजिटिविटी होती है उस समय ब्रह्मांड में, और अगर आप उन दिनों का यूज अच्छे से कर लें तो आने वाला पूरा साल आपके लिए ऑस्पिशियस हो जाता है। बट आपको आना चाहिए कि वो किस तरह से साधनाएं करके, किस तरह से भोग लगाकर आप बेस्ट रिजल्ट ले सकते हैं।
सो मैम हर Navratri का एक अपना ही महत्व होता है। सो, आपसे हम ये जानना चाहते हैं कि पहले Navratri का क्या महत्व है?
जी देखिए, पहला Navratri डेडिकेटेड है माँ शैलपुत्री को। शैलपुत्री जो कि पर्वतराज हिमालय की बेटी थी, उन्हें हेमवती भी बोला जाता है, उन्हें पार्वती के नाम से भी जाना जाता है, हिमानी के नाम से भी जाना जाता है। जैसे एक कन्या जन्म लेती है, छोटा सा बच्चा होता है, तो शैलपुत्री को आप बिल्कुल छोटा सा बच्चा समझ सकते हैं। और आज आपको मैं एक बहुत बहुत डीप डेप्थ बताऊंगी कि किस तरह से आप Navratri का अच्छा रिजल्ट ले सकते हैं। पहला Navratri हमारे पहले चक्र यानी मूलाधार चक्र से भी कनेक्टेड है। आपको पता है मूलाधार यानी रूट चक्रा। रूट चक्रा हमारी लाइफ की बेसिक रिक्वायरमेंट, हमारी स्टेबिलिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और मूलाधार चक्र को जो प्लैनेट गवर्न करता है ना, वो है सन। तो अगर आप लाइफ में अच्छी इम्यूनिटी चाहते हैं, कॉन्फिडेंस चाहते हैं, करेज चाहते हैं, लीडरशिप चाहते हैं, यानी कि अगर आप में प्रेजेंटेशन की कमी है, तो आप शैलपुत्री माँ की पूरी आराधना कीजिए। देखिए, माँ के स्पेशल डेज में ना, नवदुर्गा के नौ दिन जो बोले जाते हैं, जैसे जागरण से भी अगर आप कनेक्ट करें तो शाम का समय बहुत ऑस्पिशियस होता है जब सनसेट हो जाता है। तो चार माला अगर आप ओम देवी शैलपुत्री नमा देखिए 5-7 मिनट लगेंगे इसको करने में, लेकिन आप खुद के अंदर वो इम्यूनिटी, वो कॉन्फिडेंस फील करेंगे। और जो इस दिन आपको आपको भोग लगाना है ना, पहले Navratri वाले दिन, वो लगाना है घी और बनाना का, यानी कि देसी घी एक कटोरी में आप माँ के सामने रख दीजिए, कुछ केले रख दीजिए। और इसके साथ अगर आप पूछेंगे कि मैम कौन सा कलर पहनना चाहिए, तो फर्स्ट नवरात्रा स्टार्ट हो रहा है थर्सडे से, तो आप दिन को भी इंक्लूड कीजिए, उस प्लेनेट को भी इंक्लूड कीजिए। आप येलो कलर के वस्त्र पहनिए पहले Navratri वाले दिन, माँ को भोग लगाइए, माँ के मंत्र का जाप कीजिए, अपने मूलाधार चक्र पे ध्यान लगाते हुए ओम देवी शैलपुत्री नमः करिए और फिर देखिए कितना खूबसूरत रिजल्ट आपको मिलता है। और हाँ, अगर आप अखंड जोत जला सकते हैं ना, तो घर में अखंड जोत जरूर जलाइए, क्योंकि 9 दिनों में जली हुई यह अखंड जोत आपके घर की सारी नेगेटिविटी को खत्म कर देती है। अगर किसी भी रीजन से आप अखंड जोत नहीं जला रहे तो मेक श्योर कीजिए कि दिन में 2 बार, एक सुबह और एक शाम, 9 दिन के लिए आपको दीपक अपने घर में जरूर जलाना है।
ये बात मुझे आज पहली बार पता चली कि हमारे चक्रास एंड नवरात्रों का भी कनेक्शन है। So ma'am, I am very curious, आप प्लीज सेकंड नवरात्रों का महत्व बताइए।
जी, तो देखिए दूसरा नवरात्रा डेडिकेटेड है माँ ब्रह्मचारिणी को। वो जो छोटी सी कन्या पैदा हुई थी ना, अब वो थोड़ी बड़ी होने लगी है। वो ब्रह्मचारिणी आप ये सब रूप समझ सकते हैं जब बच्चा 10 और 20 साल का, 10 और 20 साल के बीच की एज होती है, जब उसे अपनी लाइफ में फोकस चाहिए, कंसंट्रेशन चाहिए। तो ब्रह्मचारिणी माँ जो है हमारे स्वाधिष्ठान चक्र से रिलेटेड है। आप सबको पता होगा सैक्रल जो चक्रा है, जिसे इंग्लिश में बोला जाता है, यह हमारी क्रिएटिविटी का चक्रा है। हम नया क्या कर सकते हैं, हमारी सेक्सुअल डिजायर्स का चक्रा है, क्योंकि प्यूबर्टी का ये टाइम होता है। आप देखिए जब गर्ल या कोई भी गर्ल या कोई भी बॉय इस एज में होता है तो उनके ऑर्गन, सेक्सुअल ऑर्गन्स भी डेवलप हो रहे होते हैं, तो ये उस समय का है। तो अगर आप और छोटे बच्चे को, जो बढ़ता हुआ बच्चा होता है ये 14-15 साल का, इसको हमने बुध से भी कनेक्ट किया है। तो बुध क्या है अगर मैं आपको समझाऊं, बुध कैलकुलेशन है, बुध कम्युनिकेशन है। हमारा दिन शुरू होता है कैलकुलेशन से। आप घड़ी में टाइम देखते हैं ना, अरे 6 बज गए, अब तो 6:30 बज गए, अरे मैंने 2 घंटे काम कर लिया, यानी हम दिन भर में कैलकुलेशन करते रहते हैं। रात 11:30 बज गए, आज तो ये किया, हर समय समय कैलकुलेशन हमारा चलता रहता है। और 75% या 80% मान लीजिए आज का टाइम बुध प्रधान टाइम है। जिन लोगों की कम्युनिकेशन बहुत अच्छी है, जो अपनी बात को अच्छे से कह पाते हैं, वो बहुत सक्सेसफुल हैं। बहुत सारे लोग मैंने ऐसे देखे जो नॉलेजेबल तो बहुत हैं, बट अपनी बात अच्छे से कम्युनिकेट नहीं कर पाते, उतना प्रेजेंटेबल नहीं है, इसलिए उनको सक्सेस नहीं मिलती है।
तो आप पांच माला अगर ब्रह्मचारिणी माँ की चैंट कर लेते हैं शाम के समय, देखिए जितनी भी मालाएं मैं आपको करने को बोलेंगी, बोलूंगी वो सब आपको करनी है सूर्यास्त के समय, क्योंकि दुर्गा माँ का जो महत्व है ना शाम के समय बहुत है। तो आप पांच माला उनकी करिए और मंत्र क्या है, ओम देवी ब्रह्मचारिणी नमः, इतना सिंपल सा मंत्र है। पांच माला अपने सैक्रल चक्रा पे ध्यान देते हुए देख आप कर सकते हैं। किस कलर के कपड़े पहनने हैं तो उस दिन वार है शुक्रवार, आप पिंक कलर के कपड़े पहन सकते हैं। और भोग में आप उनको शक्कर, उनको बहुत प्रिय है, आप उन्हें शक्कर ऑफर कीजिए। दूसरे Navratri में जब आप माँ को शक्कर ऑफर करते हैं, खुद pink colour day wise planet wise पहनते हैं और मंत्र जाप करते हैं, तो कहीं ना कहीं आपका सैक्रल चक्र बैलेंस होना शुरू होगा। वंस द सैक्रल चक्र आपका बैलेंस हुआ, आपकी क्रिएटिविटी, आपकी डिजायर, आपका कॉन्फिडेंस, जो लाइफ के प्रति आपकी विशेस हैं वो पूरी होने शुरू हो जाएंगी। तो अगर आप अपनी विशेस को पूरा करना चाहते हैं तो दूसरे Navratri का भरपूर फायदा उठाइए।
मैम, जैसे कि आप भी जानते हैं कि डिप्रेशन आज की डेट में एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है, एक ऐसा टॉपिक है जो लोगों को आजकल फेस करना पड़ रहा है, नॉट जस्ट अडल्ट्स, बच्चे भी। तो क्या ऐसी कोई अ, देवी है जिनकी पूजा से उनको रिलीफ मिल सकता है, कुछ मन की शांति मिल सकती है?
वैसे तो नौ की नौ देवियों की आराधना करने से इंसान को मन की, तन की, हर तरह की शक्ति मिलती है। बट अब मैं बात करूंगी तीसरी देवी के बारे में। चंद्रघंटा नाम है इनका। चंद्र यानी शेर पे सवार हैं, घंटा मतलब इनके गले में घंटी है, है ना, तो इस तरह से इनकी बात करते हैं। आपकी डे टू डे जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, है ना, आपके मन की स्थिति जो है उसके हिसाब से चंद्र इनके सिर पे है, यानी मन की स्थिति को भी अगर आप कंट्रोल करना चाहते हैं। बहुत लोग जिस तरह से ज्वार भाटा आता है, आपको पता है कि जैसे हाई टाइड्स आती हैं वो मून के फेस से आती हैं, इसी तरह से चंद्रघंटा माँ आपकी डेली प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन प्रोवाइड करती है, आपको आपके मन की स्थिति को कंट्रोल करती हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हैं तो इनकी आराधना कीजिए, इनके मंत्र का जाप कीजिए। आप इस दिन जब आप इन्हें दूध से बनी हुई कोई चीज़ ऑफर करते हैं, जैसे कि बर्फी हो गई, खीर हो गई, अब तो आप इनका भोग अगर ये आप इन आप इनको अर्पण करेंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। इसके साथ साथ देखिए दिन उस दिन क्या पड़ रहा है, सैटरडे का, तो देवी की आराधना में ना काले रंग को मना किया गया है, तो काला रंग तो बिल्कुल नहीं पहनना क्योंकि काले रंग को नेगेटिव माना गया है।
हम्म।
सो आप कलर पहन सकते हैं ब्लू और ओम देवी चंद्रघंटाए नमः ये मंत्र का जाप कीजिए, सनसेट के बाद कीजिए, अपने मणिपुर चक्र का ध्यान करते हुए कीजिए। देखिए मणिपुर चक्र फायर एलिमेंट है, कहीं ना कहीं हमारी बॉडी का टेम्परेचर, हमारे डाइजेशन सिस्टम, हमारा कॉन्फिडेंस, हमारा करेज सब मणिपुर चक्र से है और ये देवी भी रिलेटेड है मणिपुर चक्र से।
हम्म।
तो जब आप इस देवी की माला करते हैं, इसकी आराधना करते हैं, इसको ऑफर करते हैं भोग और उस दिन के कपड़े पहनते हैं, तो आप देखेंगे कि आप में ना एक अजीब सा कॉन्फिडेंस, एक अजीब सी करेज आने लगेगी। तो हर देवी का स्वरूप, वैसे तो माँ को शक्ति का स्वरूप माना गया है, वो हर देवी का स्वरूप आपको शक्ति देता है, लेकिन daily day to day life की प्रॉब्लम को आप माँ चंद्रघंटा की आराधना से हेल्प ले सकते हैं।